दोस्तों, अगर आप भी वही रोज़ की सेम दाल बना के और खा के बोर हो गए हैं और कुछ नया खाना चाहते हैं तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूँगी एकदम ढाबा स्टाइल में बनने वाली बहुत बहुत टेस्टी तड़के वाली अक्खा मसूर की दाल। और ये दाल खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, लाजवाब होती है। तो आपको कुछ अलग और डिफरेंट खाने का मन कर रहा है तो ये दाल बना के ट्राई करिए। मैं यकीन से कहती हूँ आपको बहुत पसंद आने वाली है। चलिए देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। अक्खा मसूर की दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है कुकर। कुकर में डाल देंगे हम दो चम्मच सरसों का तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर हम डाल देंगे इसमें तड़के के लिए आधे चम्मच जीरा। साथ में जाएगी फ्लेवर के लिए हींग। और टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है तीन से चार लौंग। सबको फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे तड़का फ्राई हो गया है, बहुत अच्छी महक भी आ रही है। तो अब इसमें डाल देंगे हम एक प्याज बारीक कटा हुआ। साथ में जाएगा बारीक कटा हुआ अदरक। इस दाल में अदरक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब अदरक को और प्याज को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक इनका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो इनको हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि प्याज जो है वो अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। और ये देखिए मैंने यहाँ पे प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया है। प्याज का जो कलर है गोल्डन सा हो गया है, एकदम परफेक्ट। प्याज फ्राई करने के बाद में इसमें डाल देंगे हम एक टमाटर बारीक कटा हुआ और टमाटर के साथ में हम डाल देंगे ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसको भी हम फ्राई कर लेंगे टमाटर के साथ में ताकि जो दाल का फ्लेवर है और अच्छा आ जाए। तो पहले हम टमाटर को फ्राई कर लेंगे प्याज के साथ में ताकि जो टमाटर है हल्के से नरम से हो जाए। और यहाँ पे जो टमाटर है प्याज के साथ में अच्छे से भुन गए हैं। टमाटर बिल्कुल नरम सा हो गया है और हरे धनिया का जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आ रहा है। तो यहाँ पे टमाटर भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब साथ में डाल देंगे हम थोड़े से मसाले। तो मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई हल्दी पाउडर, एक चौथाई मैंने यहाँ पे लिया है लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला। साथ में दाल के टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच मैगी का मसाला। ये डालना टोटली ऑप्शनल है, लेकिन डालेंगे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और इसका जो फ्लेवर होता है बच्चों को बहुत पसंद आता है। और हल्की सी खटास के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच अमचूर पाउडर। साथ में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार तो मैंने यहाँ पे लिया है छोटी आधी चम्मच। अब सभी मसालों को हम प्याज टमाटर के साथ में अच्छे से भून लेंगे ताकि प्याज टमाटर साथ में जो मसाले हैं अच्छे से भुन जाए, अपना तेल छोड़ दे। लेकिन जो मसाले हैं वो जले नहीं, ख़राब ना हो तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच पानी का। पानी डालने से क्या होता है, मसाले बहुत जल्दी भुन जाते हैं, अपना तेल छोड़ देते हैं। और ये देखिए मैंने यहाँ पे मसालों को अच्छे से भून लिया है। पानी डालने से देखिए कितने अच्छे से मसाले भुन गए हैं और जो तेल है वो भी सेपरेट हो गया है। एकदम परफेक्ट मसाला बन के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे जो मसाला है पूरी तरीके से बन के तैयार हो गया है। अब इसमें जाएगी हमारी अक्खा मसूर की दाल। तो मैंने पहले से ही एक कप दाल को धो लिया था दो तीन पानी से, फिर इसको आधे घंटे के लिए पानी में छोड़ दिया था भीगने के लिए। तो पहले से आप दाल को भिगो के रख दीजिए ताकि वो अच्छे से फूल जाए। अब हम क्या करेंगे, सारे मसालों के साथ में अक्खा मसूर की दाल को भून लेंगे ताकि जो फ्लेवर दाल में अच्छे से आ जाए। तो पहले भून लेते हैं।
और यहाँ पे मसालों के साथ मैंने दाल को एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है ताकि जो मसाले हैं, उनका जो फ्लेवर है, दाल में अच्छे से आ जाए। तो यहाँ पे हमारी दाल मसाला अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसमें जाएगा पानी। तो इतनी दाल के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो ग्लास पानी। इतना पानी बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। अब पानी को हम अच्छे से उबाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो पानी है अच्छे से उबलने लगा है, एवं मिला देते हैं ताकि जो फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको हम कवर कर देंगे और कवर करके पकाएँगे तीन से चार सीटी आने तक। तीन से चार सीटी में दाल गल जाती है। उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। और यहाँ पे मैक्सिमम तीन से चार सीटी आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था। प्रेशर निकल गया, उसके बाद खोल के देखेंगे। और ये देखिए क्या लाजवाब हमारी दाल दिख रही है, एक बार मिला देते हैं। तो ये है एकदम सिंपल लेकिन बहुत बहुत टेस्टी अक्खा मसूर की दाल। अगर आपको सिंपल दाल खाना है, बहुत तामझाम नहीं करना है तो आप इसको ऐसे एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन हम बना रहे हैं ढाबा स्टाइल में बनने वाली बहुत ही टेस्टी लहसुनी फ्लेवर की अक्खा मसूर की दाल। तो यहाँ पे दाल तैयार तो हो ही गई है। अब फटाफट हम बना लेते हैं इसका तड़का। तड़का बनाना बहुत ही आसान है। पहले हम गैस पे रखेंगे तड़का पैन। इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच देसी घी। घी को पहले हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर हम इसमें डाल देंगे फ्लेवर के लिए तीन से चार कलियाँ लहसुन की बारीक कटी हुई। इसका जो फ्लेवर है तड़के में बहुत अच्छा आता है। साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है तीन से चार सूखी हुई लाल मिर्च। अब दोनों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा लहसुनी तड़का बनके तैयार हो गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है। बहुत अच्छी महक आ रही है तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। गैस बंद करने के बाद में डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर कलर के लिए, साथ में डाल देंगे थोड़ी सी हींग फ्लेवर के लिए। इन दोनों को अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे तड़का बनके तैयार है। साथ में तैयार है हमारी गर्मा गर्म अक्खा मसूर की दाल। अभी तड़का है, इसको डाल देंगे दाल के ऊपर। साथ में डाल देंगे गार्निश के लिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया, अच्छे से मिला देंगे। तो ये लीजिए तैयार है हमारी घर पे ही एकदम ढाबा स्टाइल में बनने वाली बहुत बहुत टेस्टी लहसुनी फ्लेवर की अक्खा मसूर की दाल। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये डिफरेंट टाइप से बनने वाली ढाबा स्टाइल वाली अक्खा मसूर की दाल बेहद पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।
आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka Kitchen Zone.